हेलो फ्रेंड्स, हम हैं Exampur कलम से क्रांति और मैं सोनम एक बार फिर से आप सभी के अपने परिवार Exampur में स्वागत करती हूं। तो I hope आप लोग अच्छे से होंगे और अच्छे से ही अपनी पढ़ाई घर पर कर रहे होंगे, साथ ही साथ आप लोग घर में सुरक्षित रहकर लॉकडाउन का भी पालन कर रहे होंगे। सो, हम लोग बात करते हैं बच्चों आज को आज के सेशन की अपनी। अभी जो हम लोगों की जो क्लासेस चल रही हैं वो थ्री पी एम हो रही हैं, मतलब कि तीन बजे दोपहर में हो रही हैं, बल्कि आ, बाकी हमारी जो डेली जो क्लासेस होती हैं वो दोपहर के बारह बजे होती हैं, ठीक है। तो जब तक आप लोगों की यूट्यूब पर एप्लीकेशन की डेमो क्लासेस चल रही हैं तब तक हम लोगों की जो क्लास है वो तीन बजे हो रही है। उसके बाद जैसे ही आप लोग की पंद्रह अप्रैल के बाद डेमो क्लासेस बंद हो जाएंगी और फिर एप्लीकेशन पर क्लास जो है वो सोलह अप्रैल से शुरू हो जाएंगी। तो फिर सोलह अप्रैल से हमारी जो क्लास होगी वो बारह तीन बजे ना होकर के दोपहर में बारह बजे अपने ही टाइम पर हुआ करेगी, ठीक है। आप लोगों का टाइम ताकि भी थोड़ा सा टाइम जो है आपका ख़राब ना जाए और जो आप लोग यहाँ पे रेलवे की तैयारी कर रहे हैं और जैसे कि मैंने आप लोग को बोला है कि भी हम लोग जो है हर दिन अपनी प्रिपरेशन करके ही चलेंगे, तो इसके लिए आ, मैंने थोड़ा सा टाइम को चेंज करके अभी आ, कुछ दिन के लिए यहाँ पे तीन बजे मैं आपको क्लास दे रही हूँ, ठीक है। तो आज के हम लोग सेशन की बात करते हैं। जैसे कि हम लोग मंडे से थर्सडे तक स्टैटिक जीके के क्वेश्चंस करते हैं, तो आज भी मैं कुछ आप लोग के लिए स्टैटिक जीके के क्वेश्चंस लेकर के आई हूँ। उसके बाद हम लोग शुक्रवार और शनिवार को जो करेंगे वो हम लोग वहाँ पर प्रैक्टिस सेशन करेंगे अपना, ठीक है। किसी भी एग्जाम में आए हुए अपने जीके के जो क्वेश्चंस है वो सभी हम लोग करेंगे फ्राइडे और सैटरडे को। और फ्राइडे जो कि आपका सत्रह को है और सैटरडे की मैं बात करूं तो I think आपका अट्ठारह को है ना, अगर मैं गलत नहीं हूं तो। तो हम लोग सत्रह एंड अट्ठारह में हमारी जो क्लास होगी वो कब होगी, वो बारह बजे ही होगी, ठीक है। और बारह बजे आप लोग का मैं प्रीवियस ईयर का पेपर आप लोग को सॉल्व कराऊंगी। तो चलिए यहाँ पे आप लोग को बिल्कुल आंसर आना शुरू भी हो गया है। हम लोग यहाँ पे बात करें फर्स्ट क्वेश्चन की। सो यहाँ पे हमारा फर्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका है, यहाँ पे क्वेश्चन है आप लोग का कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्द हिमनद से बर्फ के नुकसान का वर्णन करने वाला सही शब्द है। ये आपका उदात्तीकरण है आ, या फिर यहाँ पे पिघलना या फिर वाष्पीकरण या फिर हिम संकलन, मतलब कि उदाहरण के तौर पर आप लोग को वर्ड दिए हुए हैं। क्वेश्चन का कहने का मतलब है कि हिमनाद पूरा बर्फ वाला जो क्षेत्र है उसका नुकसान कैसे होता है, उसको हानि कैसे पहुंचती है, वो कैसे करके जो है मतलब उसका नुकसान यहाँ पर होता है। तो ऑप्शन देखते हैं, उदाहरण के तौर पर तो उन्होंने आप लोग को समझा दिया। यहाँ पे हम लोग ऑप्शन देखते हैं, ये है आपका पृथक्करण या फिर यहाँ पे गैलिंग है या फिर रेंगना है या फिर प्लकिंग है। प्लकिंग it means इसको यूज़ करते हैं हम लोग फ्लावर को प्लक करने के लिए, फ्लावर को तोड़ने के लिए, ठीक है। उसके बाद हम लोग गैलिंग की यूज़ करें तो ये भी आपका अलग करने के लिए जो है हिमनाद को यूज़ नहीं किया जाता है। रेंगना तो भाई ये तो स्पेशली जो है यहाँ पे जो जैसे कि मैं बात करूँ यहाँ पे टर्टल हो गया, लाइक कछुआ, उनके लिए यूज़ किया जाता है। रेंगना रेंगना होता है जो चीज़ें रेंगती हों, तो हिमनद रेंगता थोड़ी ना है। पृथक्करण, इसके लिए यहाँ पे एब्लेशन जो आ, सबसे बेहतरीन जो यहाँ पे आपका आंसर होगा वो होगा एब्लेशन, जो कि आपका फर्स्ट ऑप्शन में दिया हुआ है, मतलब कि यहाँ पे पृथक्करण। भाई हिमनाद को जब आप पृथक कर दोगे, उसको अलग कर दोगे, तभी तो उसमें नुकसान पहुंचेगा ना। ऑप्शन के अकॉर्डिंग यहाँ पे बात करते हैं। वैसे तो खैर अगर हिमनाद अगर पिघलता है तो भी उसका नुकसान होता है, लेकिन पिघलने जैसा यहाँ पर जो है, जैसे कि मेल्टिंग है, मेल्टिंग आपका ऑप्शन में नहीं दिया, ठीक है, अदरवाइज मेल्टिंग यहाँ पे बेस्ट ऑप्शन आपका आंसर होता। तो यहाँ पे जो आंसर का हम लोग फिलहाल टिक करेंगे वो करेंगे हम लोग यहाँ पे पृथक्कीकरण, ठीक है, पृथक्करण जो कि आपका एब्लेशन जो वर्ड है वो यहाँ पे बेस्ट रहेगा, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन करेंगे आगे। सेकंड पे हमारा क्वेश्चन है कि which of the following is not a term used for different kinds of glacier deposits. मतलब कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्द ग्लेशियर जमा के विभिन्न प्रकारों के लिए उपयोग किए जाने वाला शब्द नहीं है, ठीक है। मतलब कि यहाँ पे ग्लेशियर को जमा करने वाला, ग्लेशियर को जो जमा करने वाला, जैसे कि मैं बात करूँ मतलब द्वीप लाइक बर्फ वाला पूरा एरिया यहाँ पे बन जाता है, तो ग्लेशियर को जमा करने के लिए यहाँ पर तीन शब्द तो यूज़ किए जा रहे हैं, लेकिन कोई एक शब्द यहाँ पर यूज़ नहीं किया जा रहा है, तो वो कौन सा है। देखिए अगर मैं मोरेनस की बात करूँ, I know थोड़ा सा ये टिपिकल क्वेश्चन है, बट uh, हम लोग काफ़ी इजी क्वेश्चंस कर चुके हैं, तो किसी दिन थोड़ा सा अपना लेवल अच्छा भी रखते हैं। आप लोगों को आइडिया लगते रहना चाहिए बीच में कि आप कहाँ पर हैं, ठीक है। थोड़ा सा आप लोग को ये ना हो कि हम लोग बहुत आ, जो है हमारी तैयारी हो चुकी है, हम लोगों को कुछ नहीं पढ़ना है, जो थोड़ा सा लेवल एक अच्छा भी रखते हैं। ये जो क्वेश्चंस आज की क्लास में आपको देखने के लिए मिलेंगे, ये थोड़ा सा मैं बात करूँ तो ये जैसे कि आपका इजी, फिर मॉडरेट, फिर थोड़ा सा यहाँ पे एक हार्ड जो लेवल बनता है, तो ये थोड़े से मॉडरेट लेवल के क्वेश्चंस हैं। तो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो मोरेनस जो है ये भी आपका रिलेटेड है किससे, ग्लेशियर जमा से, मतलब कि यहाँ पे ग्लेशियर डिपॉजिट्स जो है इससे संबंधित हैं। उसके बाद ड्रम्बलिंग्स जो है ये भी संबंधित है, कैटल भी संबंधित है। लेकिन स्कैरी जो होता है, स्कैरी क्या होता है, स्कैरी होता है जो कि रॉक वाले आइलैंड के लिए यूज़ करते हैं, मतलब कि पूरा पहाड़ी वाला द्वीप है, ठीक है। पूरा का पूरा कैसा है, पूरा का पूरा ना कि ये ग्लेशियर है, ना कि ये बर्फ से ढका हुआ है, बल्कि पूरा का पूरा जो क्षेत्र है वो पहाड़ी वाला है, ठीक है। तो उसको बोलते हैं यहाँ पे स्कैरी। तो यहाँ पे स्कैरी जो वर्ड है इसको हम लोग ग्लेशियर के लिए यूज नहीं करते हैं, तो आपका आंसर जो है वो डी ऑप्शन होगा, ठीक है। चलिए थर्ड क्वेश्चन करेंगे आगे। थर्ड है भाई हमारा आगे क्वेश्चन। बच्चों अपनी क्लास में फिलहाल टाइम पर आ जाया करो, अभी आज थर्टीन है, थर्टीन, फोर्टीन और फिफ्टीन, ठीक है। आपकी डामो क्लासेस चल रही है परिवर्तन बैच की, पंद्रह तारीख परिवर्तन बैच की लास्ट डेट है, तो अभी तक जिन्होंने परचेज ना किया हो बच्चों आप लोग परिवर्तन बैच ले लीजिएगा, ठीक है। स्पेशली आप लोगों के लिए ही कि भाई आप लोग पहले बोलते थे कि कोर्स का प्राइस इतना है कि हम लोग पे नहीं कर सकते, हम लोगों को दो कोर्सेज लेना है तो क्या हम लोगों को दो के लिए अलग अलग पे करना होगा, मतलब बहुत बच्चों की यहाँ पे क्वेरी रहती थी।
मैक्सिमम बच्चों की, तो उन सबको सॉल्व करते हुए, उन सबको सॉल्व करते हुए यहाँ पे vivek sir ने आप लोगों के लिए सिर्फ ग्यारह सौ रुपये का जो है यहाँ पे परिवर्तन बैच रखा है कि भाई अब किसी भी जो स्टूडेंट है उसको कोई भी दिक्कत नहीं होगी। तो अब आप लोग सिर्फ यहाँ पर ग्यारह सौ रुपये में, मतलब इतना अगर मैं बात करूँ तो आप लोग एक कोर्स के लिए अगर बुक भी खरीदोगे ना तो टू थाउजेंड के आसपास आपको पे करना होगा। तो ग्यारह सौ ज़्यादा नहीं है, जिसमें कि आप लोग को पीडीएफ मिलेंगी, आप लोग को टेस्ट सीरीज भी मिलेंगी, ठीक है। आप लोगों को कुछ भी जो है यहाँ पर अगर आप बहुत ही आ, थोड़ा सा और बिल्कुल परफेक्ट करना चाहते हैं तो बात अलग है, नहीं तो आप लोग को बिल्कुल भी यहाँ पे बुक वगैरह किसी भी चीज़ की खरीदने की जरूरत नहीं होगी। आप लोग को यहाँ पे ग्यारह सौ रुपये में कोर्स खरीदिए और पूरा मन लगा करके आप लोग की जो यहाँ पे आठ से नौ क्लासेस चलेंगी उनको कीजिए। फिलहाल वैसे अभी एप्लीकेशन पे दो क्लासेस चल रही हैं तो अभी वो कीजिए आप लोग। चलिए क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन है हमारा कि बड़े पैमाने पर औद्योगिकरण करने वाला एशिया का पहला देश निम्न में से कौन सा है? Which of the following is the first country in Asia to have large scale industrialization? मतलब कि औद्योगिकरण जो कि बहुत ही एक बड़े लेवल पर करने वाला एशिया का पहला देश बना है। पूरी दुनिया की बात नहीं की गई है, यहाँ पे एशिया की बात की गई है। तो भाई अगर एशिया में बात करें तो जापान के बारे में तो सुना ही होगा आप लोगों ने। जापान की जो इंडस्ट्रियलाइजेशन है वहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग जो वर्क है वो भी बहुत जल्दी होता है, चीज़ों का विनिर्माण भी बहुत जल्दी होता है, चीज़ों का निर्माण भी बहुत जल्दी करते हैं। यहाँ की जो टेक्नोलॉजी है वो अपने आप में बहुत ही यूनिक है और बहुत ही अच्छी, मैं बोलूँ तो बहुत ही अच्छी तरीके की तकनीकी जो है लोग यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे जो आपका जो आंसर है वो नो डाउट यहाँ पे जापान होगा। अगर मैं जापान की कुछ खासियत के बारे में आप लोगों को बताऊँ तो जापान जो है इसकी विश्व के अंदर तीसरे नंबर की सबसे बड़ी इकोनॉमी, मतलब कि अर्थव्यवस्था के रूप में, आ, तीसरा सबसे बड़े अर्थव्यवस्था के रूप में जापान जो है ये जाना जाता है। फर्स्ट नंबर की बात करूँ तो फर्स्ट नंबर पर है यूएसए। जापान के बाद की बात की जाए तो जापान के बाद आता है यहाँ पर जर्मनी, जिसके लिए ये भी बोला गया है कि हमारे भारत की जो कि पाँचवें नंबर पर सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था के रूप में हमारा भारत उभरा था। खैर अभी तो कोरोना वायरस के चलते देखते हैं कि क्या होगा, क्योंकि कोरोना वायरस की वजह से सब चीज़ें बिगड़ गई। अदरवाइज हमारा जो भारत है वो दो हज़ार छब्बीस तक जर्मनी को पीछे कर देता अर्थव्यवस्था के मामले में, एंड दो हज़ार से चौ-, दो हज़ार चौंतीस और पैंतीस तक जापान को पीछे करके थर्ड नंबर पर हमारा भारत आ जाता। खैर देखते हैं, फिर भी काफ़ी अच्छी चीज़ें हमारे देश में चल रही हैं। उसके बाद अगर मैं बात करूं global climate risk index, global, इसको मैं लिख देती हूँ, थोड़ा सा सुनिएगा, एक दो पॉइंट और इससे रिलेटेड आप लोग देख लीजिएगा। जापान से अगर मैं बात करती हूँ global climate, global climate risk index, ये कौन सी इंडेक्स होती है? ये इंडेक्स होती है कि भाई किस देश को यहाँ पर क्लाइमेट जो है उसने सबसे ज़्यादा प्रभावित किया है। क्लाइमेट जैसे कि प्राकृतिक आपदा होती हैं, यहाँ पे उनको जो है भूकंप का ज़्यादा फेस करना पड़ रहा है, ज्वार भाटा से वहाँ पे काफ़ी डिस्ट्रॉय हो रहा है, इस तरीके से। तो अगर हम लोग क्लाइमेट रिस्क के, अ, नज़रों से देखें तो ये सबसे ज़्यादा जापान को ही प्रभावित करते हैं। तो Japan global climate risk index में जो कि लास्ट टाइम अभी दो हज़ार की ही पब्लिश हुई है, उसमें यहाँ पर फर्स्ट नंबर पर है जापान। ठीक है, चलिए फोर्थ क्वेश्चन करेंगे आगे। आगे भी हमारा फोर्थ क्वेश्चन है कि निम्नलिखित, ये क्वेश्चन थोड़ा सा ना एक्चुअली इसकी थ्योरी जो है वो गलत हो गई है, तो इसलिए इसको मैंने स्किप कर दिया है फोर्थ क्वेश्चन को, वो गलत है क्वेश्चन। ठीक है, चलिए यहाँ पे आगे हम लोग करेंगे फिफ्थ क्वेश्चन। यहाँ पे है the Domri language is spoken in which among the following regions, मतलब कि डोमरी भाषा जो है यह किस क्षेत्र में बोली जाती है। आप लोग डोगरी सोच रहे होंगे, डोगरी नहीं है, ये डोमरी है जो कि इंटरनेशनल लेवल पे आप लोगों से पूछा हुआ है। ये जो क्वेश्चन है ये कुछ आप लोगों का हिस्ट्री से संबंधित है। मतलब अगर मैं डोमरी भाषा की बात करूं तो यहाँ पे वेस्टर्न इंडो आर्यन जो हुए हैं, वेस्टर्न वेस्टर्न मतलब कि पश्चिमी इंडो आर्यन जो हुए हैं उनकी भाषा हुआ करती थी डोमरी भाषा। और पश्चिमी इंडो यूनानी लोग जो निवास किया करते थे वो जैसे कि आपका सूडान है, जॉर्डन है, तुर्की है, ठीक है, तुर्की है, इजिप्ट है, मतलब कि मिस्र है, तुनिशिया है, लीबिया है, ठीक है, यहाँ पे मोरक्को है, इजराइल है, सूडान है, सीरिया है। इस वाले क्षेत्र में पश्चिमी इंडो यूनानी लोग जो थे वो निवास किया करते थे, जिनकी भाषा यहाँ पर डोमरी भाषा हुआ करती थी। तो यहाँ पे आपका बेस्ट ऑप्शन जो है, बिल्कुल अब तो मैं आप लोग को हिंट दे ही चुकी हूँ, इजीली आप लोग यहाँ पे टिक कर सकते हैं। आंसर होगा आप लोगों का Middle East and North Africa. ठीक है, तो आंसर क्या होगा आप लोगों का, आंसर जाएगा आप लोगों का बी ऑप्शन के साथ में। ठीक है, चलिए अगला हमारा सिक्स क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी नदी ओलिव रिडले कछुए के लिए, कछुए के घोंसले के मैदान के रूप में कार्य करती है? बताना है आप लोगों को which of the following rivers serves as a nesting ground for olive ridley turtles. मतलब कि कछुए के लिए कौन सी, एक तरीके से कछुए का घोंसला, मतलब कि कछुए के रहने की जगह जो है ये काफ़ी अच्छी है। यहाँ पे काफ़ी मैक्सिमम संख्या में जो है कछुए जो है वो निवास करते हैं। वो कौन सा एरिया है? देवी नदी है, पेन्नार नदी है, हुगली नदी है, भीमा नदी है। ये जो क्वेश्चन है ये आप लोग के स्टैटिक जीके के साथ ही साथ, जैसे कि अभी हाल फिलहाल में मैं न्यूज़ में बात करूं तो जैसे कि हाल फिलहाल में स्टैटिक के कुछ पॉइंट्स जो कि न्यूज़ में काफ़ी वो जो है काफ़ी न्यूज़ में आ रहे हैं, काफ़ी खबरों में देखने के लिए मिल रहे हैं, तो वो सभी हमारे स्टैटिक जीके के पर्पज़ से इंपॉर्टेंट बनते हैं, जो कि आप लोगों के करंट के ही होते हैं। ठीक है, बिल्कुल यहाँ पे मैं बात करूं तो यहाँ पे होगा आप लोगों का देवी नदी। क्या होगा? देवी नदी। अब देवी नदी की बात करते हैं। देवी नदी जो है ये महानदी की सहायक नदी के रूप में जानी जाती है। किसकी? महानदी की सहायक नदी के रूप में जानी जाती है। मैं थोड़ा सा लिख नहीं पा रही हूँ, देख लीजिएगा, मैं यहाँ पे महानदी लिखने की कोशिश कर रही हूँ, तो आप लोग जरा भावना को समझिएगा। ठीक है, महानदी, महानदी कहाँ बहती है? महानदी बहती है उड़ीसा में, और महानदी के ऊपर ही सबसे लॉन्गेस्ट डैम, हमारे भारत का सबसे लंबा जो कि बांध है वो कौन सा है? वो है हीराकुंड। हीराकुंड जो है सबसे लंबा डैम है, जो कि 9 से 10 किलोमीटर के बीच की उसकी क्या है, उसकी लंबाई है। वो महानदी के ऊपर बना हुआ है और महानदी की ही सहायक नदी है कौन सी, देवी नदी, मतलब कि उड़ीसा में बहती है ये देवी नदी। और ये जो देवी नदी है इसको आप लोग कह सकते हैं कि ये बे ऑफ बंगाल उड़ीसा जो है इनकी एक बाउंड्री जो है वो तय कर दी है, ठीक है। देवी नगरी में अब ये क्यों यहाँ पे न्यूज़ में है, क्योंकि यहाँ पे कहा गया है कि लगभग प्रीवियस लास्ट टाइम जो यहाँ पे कछुओं की जो काउंटिंग की गई थी एंड अभी फिलहाल में जो काउंटिंग की गई थी, यहाँ पे देखा गया है कि लगभग अस्सी हज़ार, बहुत मायने रखते हैं, लगभग अस्सी हज़ार के आसपास जो कछुए हैं वो देवी नदी के पॉल्यूटेड होने की वजह से, मतलब कि प्रदूषित होने की वजह से यहाँ पर ख़त्म हो गए हैं, ठीक है। तो देवी नदी जो है इसको उड़ीसा के अंदर मतलब सफाई अभियान के चलते जो है इसको साफ किया जा रहा है ताकि यहाँ पे कछुए जो हैं उनको जीवन प्रदान किया जा सके, ठीक है। तो इसलिए ये न्यूज़ में था। चलिए अगला क्वेश्चन करेंगे। सेवंथ है हमारा भाई, यहाँ पे सेवंथ है हमारा क्वेश्चन कि निम्न में से किस क्षेत्र में मक्का का उपयोग प्रधान क्षेत्र के रूप में किया जाता है? मतलब कि मक्का का उपयोग प्रधान भोजन के रूप में। ये क्या करते हैं, जैसे कि हमारे यहाँ पर मैं भारत में बात करूँ तो मैक्सिमम हम लोग किसको ज़्यादा प्रेफर करते हैं, हम लोग गेहूँ को, हम लोग वीट को ज़्यादा प्रेफर करते हैं। तो उसी तरह से आप लोग को बताना है कि मेज़ जो कि यहाँ पे मक्का है, मक्के को कौन ज़्यादा प्रेफर करता है कंपैरिजन अदर फूड के, ठीक है। अगर हम लोग दूसरे खान यहाँ से फूड से अगर इसको कंपेयर करें तो कौन सा यहाँ पर करता है, बताना है आप लोगों को। यहाँ पे वेस्टर्न यूरोप है, रशिया है, मिडल अफ्रीका है, साउथ ईस्ट अफ्रीका है, कौन सा है? तो यहाँ पे जो आपका जो आंसर होगा वो मध्य अफ्रीका होगा, ठीक है, यहाँ पे मिडल अफ्रीका। बच्चों क्लास अगर आपको लाइक अच्छी लगे तो लाइक भी कीजिएगा, बिल्कुल कहने का वेट मत क्या कीजिए, लाइक जरा क्या कीजिए आप लोग। निम्न में से कौन सा पूरक ऑक्सीजन के बिना माउंट एवरेस्ट को स्केल करने वाला पहला व्यक्ति था? ठीक है, आप लोगों को बताना है कि who among the following was the first person to scale Mount Everest without supplemental oxygen. It means कि उसके सप्लीमेंटल का मतलब क्या होता है, सप्लीमेंटल का मतलब होता है इट मीन्स कि पूरक। पूरक कौन से होते हैं? पूरक होते हैं जो कि यहाँ पे कंप्लीट एक जो है एंगल, कंप्लीट एंगल बनाते हैं। अगर मैं यहाँ पे आ, मैं बात करूँ, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो संपूरक जो होता है वो 180 वाला होता है। तो कोई भी दो ऐसे एंगल जो कि मिलकर के 180 बनाते हैं कंप्लीट, तो उसको यहाँ पे आई थिंक सप्लीमेंट्री मतलब कि उसको यहाँ पे सम, पूरक जो है बोला जाता है। तो ऑक्सीजन जो है उसके पास पूरक मात्रा में नहीं थी, पूरी नहीं थी, थी लेकिन पूरी नहीं थी, ठीक है। तो कौन सा व्यक्ति ये बना है? देखिए जैसे जैसे आप लोग पहाड़ों की तरफ ऊंचाई पर जाते हैं, ठीक है, उसी उसी तरीके से ऊपर जाते जाते ऑक्सीजन का जो लेवल है वो थोड़ा कम होता चला जाता है। वहाँ पे सांस की दिक्कत आने लगती है, थोड़ा सा ऑक्सीजन लेने में मतलब लंबी सांस खींचनी पड़ती है, बड़ी दिक्कत होती है वहाँ पर सांस लेने में। तो भाई ऑक्सीजन के बिना माउंट एवरेस्ट पर चढ़ना पॉसिबल नहीं हो पाएगा, इसलिए ये लोग जो हैं ऑक्सीजन के गैस सिलेंडर लेकर के जाते हैं। तो ये कौन से भाई साहब थे जो कि पूरी ऑक्सीजन लेकर के नहीं गए थे? अब हो सकता है कि ऑक्सीजन कम पड़ गई हो, है ना, अब बस वही रिकॉर्ड बन गया। वो होता है ना जैसे कि साउथ की मूवी में होता है, वो इधर गोली मारते हैं इधर गोली मारते हैं, तो हीरो जहाँ मारता है वहाँ विलन को लग जाता है, लेकिन विलन चाहे सौ गोलियाँ मार ले लेकिन वो जो है हीरो को टच नहीं करके जाएगी। तो बस वही वाली बात है कि हो सकता है इनके साथ में एक्सीडेंट हुआ हो, हादसा हुआ हो कि इनकी पूरी ऑक्सीजन नहीं थी और वही एक रिकॉर्ड बन गया अपने आप में। तो ये जो रिकॉर्ड बनाया है, खैर हम लोग बात करते हैं यहाँ पे, ये जो इन्होंने रिकॉर्ड बनाया है यहाँ पर, ये रेनहोल्ड मेसनर ने बनाया है। किसने बनाया है? रेनहोल्ड मेसनर जो है इन्होंने बनाया है। ये इटालियन के माउंटेनियन हैं, ठीक है। ये कहाँ के, ये जो है यहाँ पे इटालियन माउंटेनियन के रूप में जाने जाते हैं। साथ ही इन्होंने लगभग चौदह चोटियाँ, लगभग चौदह माउंटेन की चोटियाँ जो कि समुद्र लेवल से 800 मीटर ऊंची हैं, वो इन्होंने एक सप्लीमेंट, एक सप्लीमेंटल ऑक्सीजन के साथ ही इन्होंने चढ़ाई की है, ठीक है ना। अब एक बार हादसा हो गया तो अब तो हर बार ही करेंगे हम, हम खतरों के खिलाड़ी हैं, मतलब कि ऐसा शायद इनका मानना था। निम्नलिखित में से बताना है, निम्नलिखित में से कौन से दो देश वर्तमान में गोलान ऊंचाइयों पर कब्जा नियंत्रित किए हैं? ओके, यहाँ पे which of the following two countries currently occupy control the Golan Heights. देखिए इनके कहने का मतलब है, देखिए गोलन हाइट एक जगह है, पहले मैं इसको समझाती हूँ। गोलन हाइट जो है एक जगह है जिसकी ऊंचाई काफ़ी अच्छी खासी है। एंड मैं बात करूं तो जैसे कि आ, कोई कोई देश है क्या है कि वो चारों तरफ से ऊंची ऊंची पहाड़ियों से घिरे हुए हैं, लेकिन बीच में वहाँ पर रहने की जगह है। अगर हम लोग अपने यहाँ पर ही बात करें तो जैसे कि जम्मू कश्मीर है, तो वहाँ पर लोग बहुत ऊंची पहाड़ियों पर ना रह करके थोड़ी सी नीची पहाड़ियों पर ही घर बनाते हैं। तो हमारे यहाँ तो जम्मू कश्मीर में पहाड़ियाँ होंगी जो कि ऊंची नीची हैं, लेकिन यहाँ पे गोलन हाइट जो है ये एक पठार वाला क्षेत्र है, एक बैलिस्टिक प्लेटियो वाला ये एरिया है, ठीक है, पठार वाला है, लेकिन किनारों पे से ये बड़ा है और बीच में से थोड़ा सा दबा हुआ है। जहाँ पे कि जो जनसंख्या है, जहाँ पे जो देश है वो लोग क्या करते हैं, वो यहाँ पर निवास करते हैं। और यहाँ की अगर मैं बात करती हूँ, यहाँ पर कौन कौन से यहाँ पर रहते हैं, वो रहते हैं यहाँ पर इजराइल एंड यहाँ पे इजराइल एंड सीरिया। कौन से रहते हैं यहाँ पे? इजराइल एंड सीरिया रहते हैं। गोलन हाइट का जो एरिया है वो लगभग 1800 किलोमीटर स्क्वायर में फैला हुआ है, मतलब कि 1800 किलोमीटर स्क्वायर में फैला हुआ है। और ये दोनों ही जो हैं इसको शेयर करते हैं इजराइल एंड सीरिया, ठीक है, जो कि यूरोप के यहाँ पर देश है। क्लियर है आप लोग को समझ में आ गया होगा। और साथ ही ये जो गोलन हाइट है ना, इसके बीच में एक बहुत बड़ी झील भी है, एक बहुत बड़ी झील भी है जिसको कि यहाँ पर राम झील राम के नाम से जाना जाता है। किस नाम से? राम झील राम के नाम से इसको भी जाना जाता है, राम झील राम के नाम से, ठीक है।
जो कि माउंट हरमन के पास में पड़ती है। तो ये चीज़ें आप लोग ध्यान रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन करेंगे हम लोग। नेक्स्ट है हमारा टेंथ क्वेश्चन कि भारतीय पर्वतारोहण फाउंडेशन की स्थापना किस वर्ष की गई थी? भारतीय पर्वतारोहण फाउंडेशन की जो स्थापना है ये किस वर्ष की गई थी, ये आप लोगों को यहाँ पे बताना है। और बच्चों देखिए ज़्यादा से ज़्यादा अपना ध्यान जो है पढ़ाई पर दिया कीजिए। लॉकडाउन में आप लोग बोल रहे हैं कि आपका मन नहीं लग रहा, अरे भाई लॉकडाउन में ही तो पढ़ाई का सही मौका मिला है आप लोगों को। घर वाले आप लोगों को काम के लिए बाहर नहीं भेज रहे, घर वाले नहीं बोल रहे कि आप पूरा दिन घर में पड़े रहते हैं, जब देखो किताबों से मुंह लगाए रखते हो। अब नहीं बोलेंगे, अब तो वो बोलेंगे कि बहुत अच्छी बात है, तुझे अगर एक सेपरेट रूम भी चाहिए तो वो भी तुझे हम देते हैं, अच्छी बात है घर के अंदर ही रहे, तो और पढ़ाई में ज़्यादा मन लगना चाहिए, ठीक है। जो पढ़ने वाले हैं ना उनको तो सुनहरा अवसर मिला है, ये एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी मिली है उन लोगों को कि वो अच्छे से पढ़ाई करेंगे, ठीक है। तो ये परेशान मत होइए कि लॉकडाउन में मन नहीं लग रहा, मतलब बाहर अगर गलियों में घूमोगे तो तभी मन लगेगा क्या? ऐसा क्या देखने जाते हो आप लोग गलियों में कि आपका घर में मन नहीं लग रहा? आप खैर मजाक था। तो यहाँ पे हम लोग इसकी बात करते हैं पर्वतारोहण की। इसकी जो स्थापना की गई थी वो 1957 में की गई थी, ठीक है, सीरियस मत लेना, मजाक किया था। इसकी जो स्थापना की गई थी वो 1957 में की थी, लेकिन इसको जो रजिस्टर्ड कराया गया था वो 1961 में कराया गया था। रजिस्टर्ड कब कराया गया था? 1961 में इसको रजिस्टर्ड यहाँ पर कराया गया था। एंड इसका जो उद्घाटन किया था भारतीय पर्वतारोहण फाउंडेशन का, वो हमारी उस टाइम पे जो प्रधानमंत्री थी कौन, इंदिरा गांधी, उन्होंने किया था कब? 1980 में, ठीक है, 1980 में इसका उद्घाटन उन्होंने किया था। एक अच्छे तरीके से ये बना था। चलिए आगे हम लोग क्वेश्चन करेंगे यहाँ पे आगे। नेक्स्ट आपका इलेवेंथ क्वेश्चन है यहाँ पे एक डिवाइन कॉमेडी। डिवाइन कॉमेडी जो है ये एक आ, मैं बात करूँ डिवाइन कॉमेडी जो है ये एक पोएम्स का कलेक्शन है जो कि आपकी चौदहवीं शताब्दी के टाइम पर, मतलब कि 1308 से लेकर के इसको शुरू किया गया था 1308 में। आ, यहाँ पे लिखा नहीं जा रहा ठीक से, मैं दोबारा से यहाँ पे लिखने की कोशिश करती हूँ। 1308 में इसको भाई यहाँ पे शुरू किया गया था एंड 1320 में जाकर के ये कंप्लीट हुई थी। इसको किसने लिखा था? काफ़ी फेमस है और काफ़ी ये रिपीट होता है क्वेश्चन, इसको ध्यान रखिएगा। यहाँ पर ये जो लिखा था वो किसने यहाँ पर लिखा था? ये लिखा था यहाँ पे दंते ने। दंते एलिगियर जो है इनका पूरा नाम है, जो कि इटालियन के नेटिव हैं, मतलब कि इटालियन के ये रहने वाले हैं, ठीक है। इनकी ये एक जो है पोएम्स का कलेक्शन है जो कि कॉमेडी है, लाइक कॉमेडी के रूप में इसको लिखा हुआ है। नेक्स्ट है आपका कि the un the unicameral parliament of which country is known a as Senates. यहाँ पे देखिएगा कि यहाँ पे असभ्य संसद नहीं होगा बल्कि एक एक सदन वाली संसद होगा। कैसी संसद होगा? एक सदन वाली। मतलब कि हम मैं बात करूँ हमारे यहाँ पे, तो हमारे यहाँ पे बाई कैमरल है, मतलब कि हमारे यहाँ पे द्विसदनीय है, हमारे यहाँ पे लोकसभा भी होती है और राज्यसभा भी होती है। लेकिन अगर मैं गुजरात की बात करूँ तो गुजरात में सिर्फ एक विधानसभा होती है, ठीक है। तो हमारे जो गुजरात है उसमें भी एक सदन वाला जो है यहाँ पे ये पार्लियामेंट एक सदन वाला ही वहाँ पे जो है ये रूल है। तो आप लोगों से पूछा हुआ है कि एक संसद कॉन्सेट यहाँ पे कोसेट जो है ये किस देश में है? ये फिनलैंड में है, इजराइल में है, तुर्की में है या फिर लेबनान में है? तो यहाँ पे आंसर याद रखिएगा, ये है इजराइल में। इजराइल तथा फिलीपींस दोनों में ही यहाँ पे यूनिकैमरल पार्लियामेंट जो है ये यहाँ पर होती है, जहाँ पे कि सिर्फ एक ही सदन होता है, ना कि लाइक अपर हाउस और लोअर हाउस जैसे होते हैं, जैसे कि अमेरिका में है उस तरीके से। आगे हम लोग बात करेंगे ऑस्कर पुरस्कार जीतने वाले पहले भारतीय कौन थे? यहाँ पे भानु अथैया, शबाना आजमी, सत्यजीत रे या फिर नसरुद्दीन शाह। बताइएगा आप लोग कि कौन थे। 1983 में इनको मिला था ऑस्कर अवार्ड, ठीक है। कब मिला था? 1983 में। 1983 में इनको मिला था, लिख देती हूँ मैं यहाँ पे कब मिला था भाई, 1983 में मिला था और पहली बार। और कौन है ये? ये है यहाँ पे भानु अथैया। भानु अथैया जो है ये पहली, पहली भारतीय बनी थी, ठीक है, मेल एंड फीमेल में, जो कि इनको ऑस्कर अवार्ड दिया गया था। और ऑस्कर अवार्ड इनको किस लिए दिया गया था? ऑस्कर अवार्ड जो था इनको वो कॉस्ट्यूम डिजाइनर के लिए दिया गया था, ठीक है। क्या कॉस्ट्यूम, कॉस्ट्यूम जो होती है ना, कॉस्ट्यूम जो यहाँ पे डिजाइन करते हैं कि एक्टर कैसे पहनेगा, कॉमेडियन जो होता है वो किस तरीके से पहनेगा, आप किस तरीके की मूवी बना रहे हैं, किसी गांव की स्टोरी है, शहर की स्टोरी है, तो उस तरीके से कॉस्ट्यूम डिजाइनर के है भानु अथैया, तो इनको यहाँ पर दिया गया था। उसके बाद मैं यहाँ पे बात करूँ भानु अथैया के बारे में, तो सबसे पहला एकेडमी अवार्ड जो दिया गया था भारत के अंदर, वो भी यहाँ पर भानु अथैया जो है इनको ही भाई दिया गया था, ठीक है। चलिए आगे हम लोग क्वेश्चन करेंगे। यहाँ पे नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन जो कि है कि नरोरा परमाणु ऊर्जा संयंत्र उत्तर प्रदेश के किस जिले में स्थित है? नरोरा परमाणु ऊर्जा संयंत्र जो कि बिजली का उत्पादन करता है और लगभग ये दो सौ बीस, 220 मेगावाट की बिजली का उत्पादन जो है यहाँ पर करता है। तो ये कहाँ पर है? उत्तर प्रदेश के। उत्तर प्रदेश की अगर मैं बात करूँ तो कहाँ पर है? उत्तर प्रदेश के है बुलंदशहर में, ठीक है। अगर मैं इसकी बात करूँ तो कहाँ पर है? उत्तर प्रदेश के बुलंदशहर में है। उसके बाद एशिया तथा भारत का सबसे पहला जो कि एटॉमिक पावर प्लांट बना था, एशिया भी का, का एशिया का भी एंड भारत का भी सबसे पहले यहाँ पर जो पावर प्लांट था वो कौन सा था? वो था यहाँ पे अप्सरा।
कौन सा था यहाँ पे? अप्सरा था, जो कि सबसे पहला बना था, जो कि अप्सरा रिसर्च रिएक्टर बना था। ये लगभग दो, ये जो बना था ये कहाँ पर बना था? ये बना था यहाँ पर मुंबई में। कहाँ पे बना था? मुंबई में जो है भाई ये बना था। उसके बाद अगर मैं बात करूं कि भारत में सबसे ज़्यादा, भारत में सबसे ज़्यादा कैपेसिटी ऊर्जा वाला जो पावर प्लांट है वो कौन सा है? तो वो है यहाँ पे कुंडनकुलम। कौन सा है? कुंडम कुलन है, जो कि कहाँ पे है? जो कि है तमिलनाडु में। ये लगभग 2000, ये लगभग 2000 मेगावाट की बिजली का उत्पादन करता है अकेले ही। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन हम लोग करेंगे यहाँ पे। नेक्स्ट भी आपका, इसको पहले इंग्लिश में देख लेते हैं थोड़ा सा हम लोग। Which of the following is not a correct statement. यहाँ पे आप लोगों को चार स्टेटमेंट दिए हुए हैं और आप लोगों से कोई एक स्टेटमेंट के बारे में मतलब वो रॉन्ग है उसके बारे में पूछा हुआ है कौन सा रॉन्ग है। ठीक है, ऑप्शन देख लेते हैं इंग्लिश में एक साथ ही हम लोग यहाँ पे। यहाँ पे है कि सुंदरवन डेल्टा दुनिया में सबसे बड़े जंगल का घर है, तो हाँ भाई ये तो सच है। सुंदरवन डेल्टा की बात करें तो सबसे बड़े नदी डेल्टा के रूप में भी जाना जाता है दुनिया के। साथ ही सुंदरवन डेल्टा जो है ये लगभग दस हज़ार किलोमीटर स्क्वायर में फैला हुआ है, जिसमें से ये साठ हज़ार किलोमीटर स्क्वायर में तो सॉरी दस हज़ार किलोमीटर स्क्वायर में टोटली फैला हुआ है। छः हज़ार किलोमीटर स्क्वायर में ये बांग्लादेश में फैला हुआ है और चार हज़ार किलोमीटर स्क्वायर में ये पश्चिम बंगाल में फैला हुआ है सुंदरवन डेल्टा। साथ ही मैंग्रोव वन भी यहाँ पे पाए जाते हैं। उसके बाद मैं बात करूँ दूसरे पॉइंट की, तो भाई पहला पॉइंट तो ये तो बिल्कुल सही है, इसमें तो कुछ भी गलत नहीं है, तो हमारा आंसर ये नहीं हुआ क्योंकि उसने गलत पूछा है। भारत दुनिया का सबसे बड़ा अभ्रक उत्पादक है, तो बिल्कुल सही कहा, सबसे ज्यादा कोयले का जो उत्पादन होता है वो हमारे भारत में ही होता है, तो ये भी इसने सही कहा, ये भी इसने गलत नहीं बोला। उसके बाद ईस्टर द्वीप केवल भूमि क्षेत्र है, ओके, ईस्टर द्वीप केवल भूमि क्षेत्र है जो भारत के एंटीपोडल है। यहाँ पे देखिएगा एंटीपोडल क्या होता है। एंटीपोडल होता है जब अर्थ का कोई डाया, डाया, अर्थ का जो है डायमीटर कोई एक पॉइंट से शुरू होकर के दोबारा से उसी पॉइंट पर आकर के मिल जाए, मतलब कि एक अक्षांश रेखा वहां से शुरू हुई और वहीं पर ही आकर जो है मिल जाए। क्योंकि आप लोग जब वर्ल्ड का मैप अगर आप लोग इसमें रेक्टेंगुलर में देखते हैं, आयताकार में देखते हैं, तो आप लोग देखते हैं कि यहाँ पे भूमि वाले जो क्षेत्र हैं वो प्रॉपर दिख रहे हैं, लेकिन जब आप ग्लोब में देखोगे तो आपको भूमि के जो क्षेत्र हैं वो एक प्रॉपर, मतलब कि प्रॉपर एक ऐसे नहीं मिलेंगे। हमारी जो भारत है वो प्रॉपर जो है ऐसा नहीं है कि बिल्कुल ऐसा सीध ऐसा रो में है, वो थोड़ा सा तिरछा है, मतलब थोड़ा सा प्रॉपर में नहीं है, थोड़ा सा तिरछा है। तो यहाँ पे हमारे ईस्टर्न की अगर मैं बात करूं तो नॉर्थ ईस्ट वाले जो हमारे स्टेट हैं वहां से ये पॉइंट जो है शुरू होता है एपिडोल का, एंड वहां पर ये खत्म होता है। तो पृथ्वी का कोई ऐसा पॉइंट जहां से कि वो शुरू होकर के डायमीटर वाला वहीं पर ही खत्म होता है, उसको एपिडोल बोला जाता है, जो कि हमारी भारत में सिर्फ ईस्टर्न द्वीप पर ही पड़ता है इकलौते। उसके बाद दूसरे में बात करते हैं, लास्ट में तीनों पॉइंट तो सही हो गए। उसके बाद लास्ट में हम लोग बात करते हैं भारत की सबसे बड़े खारे पानी की झील गुजरात में स्थित है, तो ये गलत है भाई। सबसे बड़ी जो खारे पानी की झील है वो कौन सी है? वो है चिल्का झील। कौन सी है? चिल्का झील है, जिसका एरिया एक हजार एक सौ पैंसठ किलोमीटर स्क्वायर में फैला हुआ है। ठीक है, भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की झील है, साथ ही साथ लैगून झील के रूप में भी जानी जाती है। तो ये कहाँ पर है? ये है उड़ीसा में, उड़ीसा के उत्कल तट पर पड़ती है। तो भाई ये पॉइंट सही नहीं है क्योंकि यहाँ पे गुजरात में नहीं है, गुजरात में नहीं है बल्कि उड़ीसा में है। तो आंसर गलत पूछा था, गलत के अनुसार आपका आंसर डी होगा। आगे करेंगे, ये आपका थोड़ा सा साइंस का क्वेश्चन है। साइंस का जो क्वेश्चन है वो आप लोग को समीर सर करा ही देते हैं। तो ये कुछ मतलब सेट जो था मैंने यहाँ पे उठाया था, बट आगे करते हैं। चलिए, निम्न में से कौन सा जो है ये आम की एक किस्म नहीं है? यहाँ पे जो है बंगाना पल्ले, ठीक है, बंगाना पल्ले, अल्फांसो, अल्फांसो तो बिल्कुल है, अल्फांसो तो महाराष्ट्र में होते हैं जिनको कि जीआई टैग भी दिया गया है, तो ये तो बिल्कुल होता है। बंगाना पल्ले भी होता है, सिंधुरा भी होता है, लेकिन रेड डेका कौन सा है यहाँ पे? लेकिन यहाँ पे अगर मैं रेड डेका की बात करती हूँ, अगर मैं यहाँ पे रेड डेका की बात करती हूँ तो भाई रेड डेका जो होता है जिसका कि एक रेडिश कलर में होता है, क्या होता है इसका? रेडिश पर्पल कलर की इसकी स्किन होती है। नॉर्मली हम लोग अगर बनाना देखते हैं तो बनाना कैसे होते हैं, लाइक थोड़ा सा हल्का सा ग्रीन में एंड लाइट, बहुत लाइट ग्रीन अगर वो कच्चे हैं तो, और जब वो पक जाते हैं तो थोड़ा सा येलोइश कलर उनका आ जाता है। लेकिन ये वाले जो बनाना है रेड डेका, ये कैसे होते हैं? रेड डेका जो बनाना है इनका कलर होता है रेडिश पर्पल कलर में, ठीक है। तो भाई यहाँ पे रेड डेका जो है ये बनाना की एक वैरायटी है, ना कि मैंगो की। अच्छा, उसके बाद चलिए एक क्वेश्चन आप लोगों से है मेरा, मैं इतना क्वेश्चन यहाँ पे चेंज करूँ, क्या आप लोग मुझे बताएंगे कि बनाना का साइंटिफिक नेम जो है वो क्या होता है? क्योंकि इसका काफ़ी अच्छा नाम होता है साइंटिफिक, जिसको कि हम लोग भूल नहीं सकते, तो वो मुझे भी याद है जब मैं भी यहाँ पे कंपटीशन की तैयारी कर रही थी पर्टिकुलर, तो जब बताना है कि क्या उसका साइंटिफिक नाम है, काफ़ी अच्छा नाम है, साइंटिफिक नेम ऑफ बनाना बताना है।
मूसा, ठीक है, मूसा करके इसको जो है यहाँ पे बोला जाता है। बाकी ठीक है, क्या होता है मूसा, एम यू एस ए, ये होता है आपका बनाना का साइंटिफिक नेम। चलिए कोई नहीं, आगे करेंगे। Where is the headquarter of Indira Gandhi National Forest Academy? ठीक है, बताना है इंदिरा गांधी राष्ट्रीय वन अकादमी का मुख्यालय कहाँ है। इसको मैं हिंट के तौर पर आप लोगों को बताती हूँ। इंदिरा गांधी राष्ट्रीय वन अकेडमी जो है इसको ही हम लोग I F C के नाम से जानते हैं। International forest, international forest college जो है इसके नाम से भी इसको हम लोग जानते हैं। ठीक है, जिसकी स्थापना कब की गई थी? 1938 में की गई थी। बताएंगे अब आप लोग कहाँ पे है? बिल्कुल, अब तो आंसर बताना बहुत आसान हो गया, कहाँ पे है? देहरादून में है। ठीक है, तो देहरादून यहाँ पे सही आंसर होगा। चलिए 21 करेंगे आगे। 21 है आगे हमारा question, the Australia group was established to control the spread of which of the following. ठीक है, ऑस्ट्रेलिया ग्रुप जो है यहाँ पर इसकी स्थापना की गई थी और ये किस चीज़ के प्रसार को जो है नियंत्रित करता है, मतलब किस चीज़ पर जो है ये रोक लगाता है। मैं अगर बात करें करूँ ऑस्ट्रेलिया समूह की, आप लोग आंसर कीजिएगा जरा चारों ऑप्शन देख करके यहाँ पे कौन सा आंसर होगा। अगर मैं ऑस्ट्रेलिया समूह की बात करती हूँ तो इसमें जो है पहले बयालीस मेंबर थे इसके, ठीक है। उसके बाद 2018 में जब हमारे भारत की जो एंट्री है वो एनएसजी में नहीं हो पाई थी, तो ऑस्ट्रेलिया समूह के अंदर, ऑस्ट्रेलिया ग्रुप जो है इसके अंदर हमारे भारत की एंट्री हो गई थी। तो टोटल जो है यहाँ पे तेईस कंट्री होगी, जिसमें कि 43 नंबर का जो है फोर्टी, फोर्टी थर्ड नंबर का जो है वो हमारा देश बना था भारत। और इसके अंदर क्या होता है, इसके अंदर जो है भाई यहाँ पर रासायनिक तथा जैविक हथियार जो होते हैं, केमिकल एंड बायोलॉजिकल वेपन्स जो होते हैं, इनको नियंत्रित करने के लिए यहाँ पर ये जो देश को, देशों का समूह है ये बनाया गया है। ठीक है कि भाई आप लोग को ज़्यादातर केमिकल्स के जो यूज़ हैं, वेपन्स जो हैं उनको यूज़ नहीं करना है, बायोलॉजिकल जो वेपन है, हथियार जो हैं उनको यूज़ नहीं करना है। आगे बात करते हैं, समूह तो बना लेते हैं लेकिन फॉलो कोई नहीं करता रूल, सच्चाई यही है। आगे करेंगे, which of the following is not related to the World Trade Organization. World Trade जो ऑर्गेनाइजेशन है, निम्न में से चार ऑप्शन आप लोग को दिए हुए हैं जिनमें से कोई एक सही नहीं है। मल्टी फाइबर समझौता, तो भाई मल्टी फाइबर समझौता मतलब कि मल्टी फाइबर चार पर्सन है, चारों के पर्सनों के मिक्सअप करके यहाँ पे एग्रीमेंट किया गया है, तो ये तो बिल्कुल इसके अंदर होता है। ठीक है, ये तो होता है इसके अंदर। व्यापार और सेवाओं पे सामान्य समझौता, तो ये भी होता है बिल्कुल यहाँ पे व्यापार और सेवाओं पर, हाँ ये समझौता होता है इसके अंदर, ये भी ठीक है। उसके बाद निवेश पर बहुपक्षीय समझौता, एंड फोर्थ है यहाँ पे कृषि पर समझौता। तो इसमें कृषि पे भी समझौता होता है यहाँ पे, लेकिन सी जो है ये सी सही नहीं है, सी सही नहीं है, जो कि है multilateral agreement on investment. Investment मतलब कि निवेश पर बहुपक्षीय समझौता नहीं होता। निवेश पर बहु समझौते जो होता है, समझौता जो होता है वो ई ओ ई सी डी के अंदर होता है। किसके अंदर होता है? ओ ई सी डी के अंदर होता है, मतलब कि ऑर्गेनाइजेशन फॉर इकोनॉमिक्स कोऑपरेशन है ना, कोऑपरेशन एंड डेवलपमेंट जो ये ऑर्गेनाइजेशन है इसके अंदर होता है निवेश पर बहुपक्षीय समझौता। और यही डिफरेंस होता है वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन एंड यहाँ पे जो organisation for economic cooperation and development है इसके बीच में। ठीक है, आगे हम लोग क्वेश्चन करेंगे ट्वेंटी थर्ड, दी बर्न, यहाँ पे आप लोग को बताना है the Berne convention was point convention in the field of. Berne सम्मेलन डैश के क्षेत्र में अग्रणी सम्मेलन था। ठीक है, यहाँ पे बर्न समझौता जो था मतलब ये किस लिए किया गया था? प्रोटेक्शन ऑफ वाइल्ड लाइफ के लिए, protection of victims of war के, या फिर protection of intellectual properties rights के लिए, या फिर प्रोटेक्शन ऑफ ह्यूमन राइट के लिए। बताना है वन्य जीवों का संरक्षण था, युद्धों के पीड़ितों का संरक्षण था, या फिर बौद्धिक संपदा अधिकारों का संरक्षण था, या फिर मानव अधिकारों का संरक्षण था, क्या यहाँ पर था? बताइएगा आप लोग। देखिए बिल्कुल इसमें थोड़ा सा आप लोग के आंसर जो है वो काफ़ी डिफरेंट जा रहे हैं। देखिए ये जो समझौता हुआ था वो अठारह सौ छियासी में हुआ था, अठारह सौ छियासी में हुआ था। एक्चुअली क्या था कि यूरोप के जो देश हैं यहाँ पर जो राइटर्स हैं वो क्या कर रहे थे, वो एक दूसरे की जो चीज़ें हैं कॉपी करके अपनी बुक को पब्लिश कर रहे थे। तो ये जो कॉपीराइट वाली जो चीज़ें हैं इसको प्रतिबंधित करने के लिए, या फिर अगर आपको करना है तो आपको सामने वाले से परमिशन मांगनी पड़ेगी। आप उसकी बुक कॉपी कर रहे हैं तो परमिशन मांगिए मार्केट में उतारने से पहले। तो यहाँ पे आर्टिस्ट एंड कॉपीराइट्स जो चीज़ें चीज़ें हैं इसको रोकने के लिए एक तरीके से, ठीक है, इसके लिए इसको किया गया था। तो यहाँ पे सी ऑप्शन में जो दिया हुआ है आपका प्रोटेक्शन ऑफ और protection of intellectual property right, बौद्धिक संपदा अधिकारों का संरक्षण, ये आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन करेंगे हम लोग ट्वेंटी फोर। ट्वेंटी फोर है हमारा कि इंटरनेशनल तकनीकी का उपयोग कर लाखों अफ्रीकियों को शिक्षा प्रदान करने के भारत के प्रयास तकनीक निम्नलिखित में से किसके अंतर्गत यहाँ पर आए थे। इसका आंसर करना थोड़ा सा टफ होगा, यहाँ पे सिर्फ इसका आप लोग आंसर याद रखिएगा, बाकी क्वेश्चन इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। ट्रैक सेकंड डिप्लोमेसी जो है, ट्रैक सेकंड डिप्लोमेसी जो है इस तकनीकी के अंदर, मतलब कि इस इंटरनेशनल तकनीकी के अंदर जो है यहाँ पे तकनीकी का उपयोग करके लाखों अफ्रीकियों को यहाँ पर शिक्षा प्रदान करने के लिए भारत ने प्रयास यहाँ पर किया था। ठीक है, तो बी ऑप्शन यहाँ पे सही आंसर होगा। अब आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी फिफ्थ।
ठीक है, क्लास में बच्चों आप लोग लेट मत आया करो। फिलहाल 15 अप्रैल तक जब तक आप लोगों की डेमो क्लासेस यहाँ पर चल रही हैं यूट्यूब पर, 16 अप्रैल से आप लोगों के बैच शुरू हो जाएंगे एप्लीकेशन में, तब तक हम लोग यहाँ पर अपनी क्लास जो है थ्री पी एम कर रहे हैं। बाकी हम लोगों की क्लास का जो टाइम है वो 16 अप्रैल को कब होगा, वो होगा आपका 12 बजे। ठीक है, तो 12 बजे आइएगा सभी बच्चे। जो बच्चे लाइव क्लास ना कर पाए वो ऑफलाइन कर लीजिएगा। नेक्स्ट हमारा है कि यहाँ पे बिकनी दिवस निम्नलिखित में से किस देश में यहाँ पे मनाया जाता है, तो इसको ध्यान रखिएगा, इसको यहाँ पे जापान के अंदर सेलिब्रेट किया जाता है। ठीक है, जापान जो है यहाँ पे सही आपका आंसर होगा। जापान जहाँ पे कि यहाँ पे येन जो है वो यहाँ पे करेंसी चलती है। टोक्यो यहाँ की कैपिटल है, जहाँ पे कि अभी कमिंग जो कि ओलंपिक गेम्स है वो भी होने वाले हैं। होने तो 2020 में थे, लेकिन कोरोना के चलते उनको डिले कर दिया गया है, उनको स्थगित कर दिया गया है। ठीक है, पोस्टपोन करके उनको कब कर दिया गया है, उनको कर दिया गया है अब 2021 में। 2021 में होंगे अब आपके ओलंपिक गेम समर वाले। ठीक है, तो ये ध्यान रखना है आप लोगों को। और नारुहितो यहाँ पे सम्राट हैं और शिंजो आबे यहाँ पे प्रधानमंत्री हैं। ठीक है, तो ये सभी पॉइंट्स जो हैं आप लोग इसके बारे में याद रखिएगा। तो आई होप आप लोग को क्लास अच्छी लगी होगी। क्लास अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर आप लोगों को करना है यहाँ पे। ठीक है, लाइक ज़रूर करना है। और साथ ही एक चीज़ आप लोग को कहना चाहूँगी कि जली को कि यहाँ पे जली को आग कहते हैं और बुझी को राख कहते हैं। जली को आग कहते हैं, बुझी को राख कहते हैं। और जो अपने स्टूडेंट्स के लिए दिन रात एक कर दे उसे exampur कहते हैं। ठीक है, तो हमारी मेहनत का कोई तोड़ नहीं है और ये सब आप लोगों के लिए ही जो है हम लोग करते हैं, जिसमें आप लोग भी हमारा सपोर्ट करते हैं दिन रात, दिन हो या रात हो, बच्चे आप लोग बिल्कुल सच में बहुत अपने करियर के लिए मेहनत करते हैं। ठीक है, तो बच्चों आप लोग बैच के बारे में ध्यान रखिएगा। जो भी बच्चे अभी तक जिन्हें पता नहीं है वो देख लीजिएगा बच्चों कि यहाँ पे ग्यारह सौ रुपये में आप लोगों को बैच दिया जा रहा है, जिसमें आप लोग किसी भी कोर्स के लिए पढ़ सकते हैं। अभी आज तेरह तारीख है, अभी चौदह पंद्रह तक आपके पास लास्ट ऑप्शन है, पंद्रह तक आप लोग ग्यारह सौ रुपये में खरीद सकते हैं। इससे क्या है कि इससे अभी क्लासेस शुरू नहीं हुई हैं, आप लोग जल्दी से क्लासेस में जो है जा सकते हैं। ठीक है, तो पंद्रह सौ यहाँ पे ग्यारह सौ रुपये मात्र आप लोग खरीद सकते हैं। कोई से भी बैच आप लोग पढ़ सकते हैं, एक टाइम पे दो या तीन या कोर्स या फिर जो भी आप लोग चाहें उतने आप लोग ले सकते हैं, आप लोगों के लिए ऊपर डिपेंड करता है। ठीक है, डेमो क्लासेस आप लोग को यूट्यूब पर दी जा रही हैं, यहाँ पर याद रखिएगा। और सिर्फ पंद्रह तारीख तक आप लोग के लिए ये ऑफर यहाँ पर बाकी है। तो चलिए अब हम लोग मिलेंगे अपनी नेक्स्ट क्लास में, कल मिलते हैं अपने इसी टाइम पर, फिलहाल तीन बजे ही। बाकी डेमो क्लास के ख़त्म होने के बाद सोलह सोलह अप्रैल से, सिक्सटीन अप्रैल से आप लोग की जो क्लास है वो कब से होंगी, वो होंगी बारह बजे। ठीक है, तो बच्चों अपना ख्याल रखिएगा, लॉकडाउन का पालन कीजिए ताकि सभी चीज़ें बहुत जल्दी ठीक हों, हम लोग भी मिले ऐप पे बहुत जल्दी। सो अपना ख्याल रखिएगा। थैंक यू स्टूडेंट्स एंड जय हिंद, जय भारत।